Hello friends, I am a video creator और मैं ये वीडियो आप सभी क्रिएटर्स के लिए बना रहा हूँ और इस वीडियो में बहुत सारी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं कवर करने वाला हूँ, जैसे कि क्या हमें एक ही टॉपिक पर वीडियो बनानी चाहिए, हमें रीच कैसे मिलेगी, हमें अपनी रीच कैसे बढ़ानी है अपने वीडियो की, अपने चैनल की, वीडियोस कितने टाइम बाद डालनी चाहिए, और क्या मिक्स टॉपिक कंटेंट डालने से हमारे चैनल की रीच डाउन हो जाएगी, हमारा चैनल डाउन हो जाएगा। तो ये सारी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं इस वीडियो में कवर करूंगा। अगर आपको अपना समय बचाना है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने टाइम स्टैम्प डाल दिया है टॉपिक के साथ, आप टाइम स्टैम्प के अकॉर्डिंग वीडियो देख लेना। चलिए सबसे पहले मैं आपको अपने चैनल के इनसाइट दिखा देता हूं। अगर आप मेरे चैनल के इनसाइट देखोगे तो पता चलेगा मैंने बहुत सारे यानी मिक्स टॉपिक्स पे वीडियो डाली हैं, जैसे कि house construction, vlogs, unboxing, review products, YouTube technical videos. तो आप चेक करना, मेरी हर टॉपिक की एक या दो वीडियो ऐसी हैं जिनमें पाँच, दस, पच्चीस, एक लाख पचास हज़ार मैक्सिमम व्यूज़ तक चले गए हैं। मेरे चैनल पर आपको जाने के बाद ये तो पता चल गया होगा कि हम मिक्स टॉपिक्स पे कंटेंट बना सकते हैं और हमारे चैनल पर कोई भी इफेक्ट नहीं होगा। बहुत सारे यूट्यूबर्स कहते हैं कि आप अगर अनबॉक्सिंग करते हैं तो वही वीडियो डालिए, व्लॉगिंग मत करिए, व्लॉगिंग का अलग चैनल खोल लीजिए, और बहुत सारे लोग खोल भी लेते हैं। तो क्या वो सही है? वैसे अगर आपकी ऑडियंस मिलियंस में है, करोड़ों में है, तो आप एक क्या चार चैनल खोल सकते हैं। लेकिन आपका अभी शुरुआत हुई है, पाँच हज़ार दस हज़ार ही आपके सब्सक्राइबर्स हुए हैं और आप दूसरा चैनल नहीं खोल सकते, क्योंकि कितनी अनबॉक्सिंग करोगे, कितनी वीडियोस दिखाओगे, एक टाइम के बाद कंटेंट की कमी के कारण आपको स्विच करना ही पड़ेगा, या आपके व्यूज़ नहीं आ रहे हैं तो आपको चेंज करना ही पड़ेगा दूसरे कंटेंट की तरफ। आप ट्राई करिए, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। मैंने खुद ये आजमाया है और अभी नहीं, मेरे लगभग तीन चार चैनल हैं जिनमें मिक्स कंटेंट के थ्रू ही मैं ग्रो कर पा रहा हूँ धीरे धीरे। तो आप भी स्विच कर सकते हैं या ट्राई कर सकते हैं। कुछ भी आप डांसिंग करते हैं, डांसिंग के साथ आप और भी कुछ गिटार बजा सकते हैं, वो भी कर लीजिए। साथ में आप व्लॉग्स डालना चाहें या कुछ शेयर करना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अगले टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, रीच कैसे मिलेगी। तो रीच के लिए सबसे पहले आपको काम करना होगा अपने थंबनेल के ऊपर। ये तो खैर हर कोई बताता है। अच्छा टाइटल भी ढूंढना होगा आपको। टाइटल अच्छा कैसे हो सकता है? कुछ सस्पेंसफुल हो गया, कुछ शॉकिंग न्यूज़ टाइप का हो गया, या तो फिर डायरेक्ट वीडियो के रिलेटेड हो गया। मतलब मैंने अपना आईफोन अनबॉक्स किया तो डायरेक्ट वो डाल दो आईफोन अनबॉक्सिंग। अब उसमें तो आप कुछ नहीं कर सकते एडिट कि मैं बहुत महंगा आईफोन ले आया, महंगा ही होता है वो, उसमें कुछ आप डाल नहीं सकते। इस तरह से आप टाइटल अच्छा कर सकते हैं। और तीसरी और चौथी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट, डिस्क्रिप्शन और आपके टैग्स। डिस्क्रिप्शन में आप, अब आप बोलेंगे कि मैं डिस्क्रिप्शन में क्या डालूं, मैं कर रहा हूं व्लॉग शूट, मैं इसमें क्या डालूं। आप अच्छे से अपने डिस्क्रिप्शन का टेम्पलेट बना के रखिए जिसको आप हर वीडियो में यूज़ कर सको, जहां पे आप व्लॉग डालो और उसमें एडिट करो कि आपने इस वीडियो में क्या एक्सप्लोर किया, क्या दिखाया, क्या आपको मिला, लोकेशंस, हर चीज़ उसमें डिस्क्रिप्शन में लिख डालो, क्योंकि 5000 वर्ड्स तक आप डाल सकते हो, तो उसको यूज़ करो। लेकिन रैपिड टैक्स के कुछ रैपिड टैक्स साइट है, उस पर जाकर भी आप रैपिड टैक्स निकाल सकते हो। वो टैक्स डिस्क्रिप्शन अपने टैक्स में डालना, डिस्क्रिप्शन में आलतू फालतू टैक्स मत डालना, क्योंकि एक टाइम के बाद चैनल जब रिव्यू होगा तो आपके चैनल से मोनेटाइजेशन हट सकती है। Misleading, misguiding, misguiding titles, descriptions, blah blah blah, ऐसे ऐसी कुछ इश्यूज हो सकते हैं, तो उनसे भी आपको बचना होगा साथ के साथ ही, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन और टैग्स आप अच्छे कर लेना। चलिए बढ़ते हैं अगले टॉपिक की तरफ। हमें डेली वीडियो कितनी डालनी चाहिए और किस टाइम डालनी चाहिए, इस चीज़ के भी दो पॉइंट निकल कर आते हैं। पहला कि आपको कितनी डालनी चाहिए। अगर आपका चैनल न्यू है तो आपको डेली एक वीडियो डालनी है और दो शॉर्ट्स पॉसिबल हों तो वो भी डालना, ठीक है। एक वीडियो तो डेली ही डालनी है। अगर आपका चैनल थोड़ा पुराना हो चुका है, आप 20-30 वीडियो अपलोड कर चुके हो, तो आप अपने YouTube एनालिटिक्स पर जाइए, वहां पर आपको दिखेगा कि किस समय आपकी ज़्यादा ऑडियंस अवेलेबल होती है। एक टाइम पीरियड होता है, वहां पर टाइम के अकॉर्डिंग दिखा देते हैं। जैसे मेरी ऑडियंस का टाइम होता है 5 बजे से 8-9 बजे के बीच में शाम को, मैं उस टाइम पे ज़्यादा वीडियो अपलोड करता हूँ, उस टाइम पे ज़्यादा लाइव जाता हूँ, ठीक है। तो आपको आइडिया लग जाएगा, उससे भी आपको काफ़ी हेल्प होगी रीच होने में। ऐसा क्यों करते हैं इसका मैं रीज़न बता देता हूँ, क्योंकि जब आप YouTube में वीडियो डालते हैं तो विद इन कुछ टाइम पीरियड के अंदर YouTube क्या करता है, वो आगे 10 और 20 लोगों को दिखाएगा। होम पेज पर स्क्रॉल करते हुए, सर्च पे नहीं आएगी वीडियो आपकी, अभी ब्राउज़र फीचर पे आएगी। जब कोई होम पेज पर स्क्रॉल करेगा वीडियो तो आपकी वीडियो उसको दिखेगी, लेकिन आपका थंबनेल और टाइटल अच्छा नहीं हुआ तो वो स्क्रॉल कर देगा। ऐसे ही अगर 20 लोगों को YouTube ने होम पेज पर दिखाई और 20 लोगों ने स्क्रॉल कर दी, वीडियो वॉच नहीं की, तो वो आगे किसी को भी नहीं दिखाएगा वीडियो। फिर ब्राउज़र फीचर वाला आपका फीचर जो है वो ख़त्म हो जाएगा, आपके व्यूज़ कम हो जाएंगे, सिर्फ सर्चिंग टैग्स वाले रह जाएंगे। अगर आपकी वीडियो उतनी अच्छी हुई तो भी वो सर्च में आएगी। अदरवाइज़ क्या होगा कि आपके 20 में से 10 लोगों ने वीडियो देख ली, 10 में से 5 लोगों ने पूरी देखी और 4-5 लोगों ने आधी आधी देखी, तो YouTube क्या करेगा, उसको लगेगा कि अभी डाउट में है, आगे वो फिर उसका एनालिटिक्स, उसका एल्गोरिदम जो है वो आगे 20 30 50 लोगों को और दिखाएगा। फिर 50 में से अगर 20-30 व्यूज़ और आ गए, फिर वो आगे 500 को दिखाएगा। इस तरह से मैंने एक अंदाज़ा बताया है, एक्यूरेट नहीं, लेकिन इस तरह से व्यूज़ बढ़ते हैं। और जो ट्रेंडिंग्स पर जाती हैं, जो वायरल्स होती हैं, वो क्यों होती हैं? YouTube ने वीडियो, YouTube में वीडियो डाली, YouTube ने आगे 50 लोगों को दिखाई, 50 लोगों में से 50 ने देख ली, फिर वो आगे सीधा हज़ार दो हज़ार को दिखेगी, उन सब ने देख ली, तो वैसे आपके मिलियंस ट्रिलियंस व्यूज़ बढ़ते जाएंगे वीडियो पर। तो ऐसे वीडियो भी ट्रेंड पर आ जाती है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अब लास्ट पॉइंट की तरफ कि मिक्स टॉपिक वीडियो डालने से हमारे चैनल की रीच खत्म हो जाएगी। तो बहुत से लोगों का ये डाउट है, क्वेश्चंस रहता है कि सर आप तो बहुत मिक्स कंटेंट डालते हो, हम डालेंगे तो हमारा चैनल क्या बंद हो जाएगा? ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं, आप मेरे चैनल पर चलिए एक बार देखिए मैंने स्टार्टिंग में क्या-क्या वीडियोस डाली। इसी चैनल की अगर बात करूं तो मैंने बहुत सारी मिक्स वीडियोस डाली हैं, जैसे मैंने आपको शुरू में भी बताया था। हाउस कंस्ट्रक्शन की मेरी कुछ वीडियोस हैं जिसमें काफ़ी अच्छे व्यूज़ भी हैं, पाँच हज़ार। भाई नए चैनल पर पाँच हज़ार व्यू काफ़ी अच्छे होते हैं, एक्सपीरियंस आपने किया होगा, ठीक है। पाँच हज़ार, दस हज़ार और एक जो मैक्सिमम वीडियो मेरी गई है उसमें एक लाख पचास हज़ार व्यूज़ आए हैं। उसी से सेकंड वीडियो भी मैंने मिलती जुलती बनाई है, उसमें भी पाँच हज़ार वीडियोज़ व्यूज़ आ चुके हैं अभी पंद्रह बीस दिन के अंदर अंदर। तो हाउस कंस्ट्रक्शन में व्यूज़ हो गए, मैंने व्लॉग्स डाले हैं, व्लॉग्स में भी ठीक ठीक व्यू हैं, हज़ार पंद्रह सौ मेरे व्लॉग्स में पहुंच गए हैं, क्योंकि व्लॉग्स में व्यूज़ लाना सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है। बात करें अनबॉक्सिंग भी डाली है मैंने, अनबॉक्सिंग में मैंने बहुत सारे छोटे मोटे प्रोडक्ट्स को रिव्यू किया है, उनमें भी ठीक ठीक व्यूज़ आ गए हैं, जैसे कि प्रोटीन मसल ब्लेज का हो गया या फिर और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स जिनमें आठ दस हज़ार व्यूज़ तक पहुंच गए हैं। चिमनी वगैरह की मैंने अनबॉक्सिंग वीडियो बनाई थी कि कैसा चिमनी मेरा चल रहा है, मेरे किचन की वीडियो बनाई थी, मेरा हाउस टूर बनाया था, बहुत सारी मिक्स कंटेंट आपको दिख जाएगा। मेरा चैनल डेड नहीं है, टेक्निकल वीडियोज़ भी मैं डाल रहा हूँ, उनमें भी थोड़े थोड़े व्यूज़ आ रहे हैं। इवन मैंने एक वीडियो डाली हुई है कि कॉपीराइट स्ट्राइक से चैनल को कैसे बचाएं, कैसे आप कॉपीराइट तीन कॉपीराइट स्ट्राइक हटाएं। उस वीडियोस पे भी पाकिस्तान और अलग-अलग कंट्रीज से मुझे कमेंट्स आ रहे हैं। एक पाकिस्तान भाई ने तो कॉल ही कर दिया था कि भाई मेरी स्ट्राइक हटवा दो, कोशिश करो प्लीज़। तो देखो चैनल डेड नहीं होता, ठीक है। आप ट्राई करिए और वीडियो अच्छी अच्छी बनाइए ताकि आप कमा सकें, क्योंकि हम सब कमाने आए हैं। तो मैंने भी इसी तरह से ग्रो किया है, मिक्स कंटेंट डालकर ही ग्रो किया है। जब एक टाइम के बाद जब आपके पचास साठ हज़ार सब्सक्राइबर हो जाएं, फिर आपको आइडिया लगेगा कि मेरी पब्लिक किस चीज़ की ज़्यादा है, उस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करिए, जिस पे थोड़ी कम है वो भी डालिए, उस पर कम फोकस करिए। विद इन टाइम पीरियड आपके दोनों कंटेंट, तीनों कंटेंट अच्छे हो जाएंगे। लोगों को वीडियो देखना अच्छा हो लगता है, आपके पास सारे टाइप के लोग आएंगे, सब कुछ देख कर जाएंगे। अनसब्सक्राइब करके ऐसे कोई नहीं चला जाता कि भाई इसने तो गाने की वीडियो डाल दी, मैं तो इसकी डांस देखता हूँ। सिंगिंग भी देख लेंगे, वो आपका डांस देखेंगे, सिंगिंग भी देख लेंगे अगर उनको अच्छा लगेगा तो। तो आप वीडियो ऐसे बनाते जाइए। और अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं लाइव आकर आपके चैनल को एक बार रिव्यू करूं, एक बार चेक करूं, free of cost, not any charge, free of cost check करूं, तो मेरे को कमेंट करिए। अगर सौ कमेंट्स और सौ लाइक्स आ जाते हैं तो मैं एक टाइम डिसाइड करके लाइव आऊँगा और आप लोगों का चैनल भी चेक कर लूँगा और आप लोगों को गाइड कर दूंगा, क्योंकि थंबनेल और टाइटल डिस्क्रिप्शन देखकर आइडिया लग जाएगा और आपका कंटेंट देखकर।
ठीक है, तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेशन मिल गई हो, तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।